Let's do question number 9th of exercise 15B, that is perimeter and area of a plane figure. Question number 9th is the area of rectangle is 192 centimeter square. Area दे रखा है रेक्टेंगल का 192 सेंटीमीटर स्क्वायर और Perimeter दे रखा है 56 सेंटीमीटर। हमें डायमेंशंस निकालनी है रेक्टेंगल की, तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। हमें एरिया कितना दे रखा है, area of rectangle, area of rectangle दे रखा है हमें 192 सेंटीमीटर स्क्वायर और हमारा Perimeter दे रखा है, Perimeter दे रखा है हमारा कितना, that is 56 centimetre, right. हमें डायमेंशंस निकालनी है। अब डायमेंशंस कैसे निकालेंगे, हमें रेक्टेंगल की ना लेंथ पता है ना ब्रेथ पता है, तो हमने क्या किया, लेंथ को एल मान लिया और ब्रेथ को बी मान लिया। Let the length be L centimetre and breadth be breadth be B centimetre. तो हमारा एरिया का फॉर्मूला क्या होगा, देखिए एरिया का फॉर्मूला हुआ लेंथ इनटू ब्रेथ, और एरिया दे रखा है हमें 192, तो लेंथ इनटू ब्रेथ, यहाँ पे दो वेरिएबल्स हैं एल और बी, तो इसमें से किसी भी एक की वैल्यू निकाल लीजिए, तो हमारी लेंथ कितनी आ जाएगी, ब्रेथ नीचे चला जाएगा तो अपॉन बी, ये आ गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन, राइट। अब हमें Perimeter दे रखा है, Perimeter दे रखा है कितना, Perimeter क्या होता है, ट्वाइस लेंथ प्लस ब्रेथ होता है। अब Perimeter कितना दे रखा है, 56 दे रखा है, अब टू लेंथ प्लस ब्रेथ, अब ये टू नीचे आ जाएगा और यहाँ पे लेंथ की वैल्यू रख देंगे, तो ये कितना आ गया 56 अपॉन टू, फर्स्ट स्टेप में अपॉन में आ गया लेंथ प्लस ब्रेथ की वैल्यू, तो लेंथ प्लस ब्रेथ कितना आ गया, that is two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन, ट्वेंटी एट आ गया। अब हम लेंथ की वैल्यू रख देंगे, पुटिंग एल इक्वल्स टू कितना था, that is 192 upon B in equation, ये हमारी सेकंड इक्वेशन आ गई इन इक्वेशन 2, तो ये कितना आ गया 192 upon B plus b equals to twenty eight. तो अब हमने b का एलसीएम लिया तो b as it is आया 192 as it is plus b square equals to 28। तो ये b इधर चला जाएगा तो ये आया 192 plus b square equals to 28b। अब 28b इधर ले आएंगे तो ये आ गया b square minus 28b। आप x और y लेके भी कर सकते थे, इक्वल्स टू ज़ीरो। अब देखिए क्या होगा, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, तो ये आ गया 192 बी स्क्वायर। देखिए 192 बी स्क्वायर। अब फैक्टराइजेशन करेंगे, इसके दो फैक्टर्स ऐसे बनाएंगे कि प्लस माइनस करके 28 आए। तो 192 के फैक्टर्स निकाले, टू नाइन ज़ा एटीन एंड टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फोर ज़ा एट एंड टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू ट्वेंटी फोर, टू ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा, टू थ्री ज़ा एंड थ्री वन ज़ा। तो ये कितना आ गया, देखिए कैसे करेंगे आप, 28 आ जाए, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन एंड सिक्स थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, सिक्सटीन एंड ट्वेल्व इज 28। तो हमारा आया sixteen b and twelve b. अब दोनों सेम साइन आएंगे क्योंकि प्लस हो रहे हैं, वो भी मिडल टर्म वाले। इससे पहले फैक्टराइजेशन देखना ना भूलें। तो ये आया minus sixteen b minus twelve b plus one ninety two equals to zero. As it is पीछे लिख रही हूँ जिससे कि बार बार ना देखना पड़े। Minus sixteen b minus twelve b plus one ninety two equals to zero. अब देखिए इन दोनों टर्म में से बी कॉमन आया, तो बी कॉमन आया तो क्या बच गया, बी माइनस सिक्सटीन। अब माइनस ट्वेल्व कॉमन निकाला तो क्या बच गया, बी माइनस सिक्सटीन बच गया इक्वल्स टू ज़ीरो। अब बी माइनस सिक्सटीन कॉमन निकाला तो बी माइनस ट्वेल्व बच गया इक्वल्स टू ज़ीरो। अब बी की वैल्यू क्या आ गई, बी माइनस सिक्सटीन को ज़ीरो के इक्वल रखा तो बी की वैल्यू आ गई सिक्सटीन, बी माइनस ट्वेल्व को ज़ीरो के इक्वल रखा तो बी की वैल्यू आ गई ट्वेल्व। अगर ब्रेथ हमारी सिक्सटीन है तो लेंथ कितनी आनी चाहिए, देखिए 192 अपॉन बी थी हमारी लेंथ, तो लेंथ आनी चाहिए 192 अपॉन सिक्सटीन। तो ये कितना आया, सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन एंड थर्टी टू, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू। अब इसी तरीके से अगर ब्रेथ ट्वेल्व है तो लेंथ कितनी आनी चाहिए, that is 192 upon twelve. तो ये कितना है, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, and seventy two six. तो या तो लेंथ अगर ट्वेल्व है तो ब्रेथ सिक्सटीन रहेगी, और अगर ब्रेथ ट्वेल्व है तो लेंथ सिक्सटीन। वैसे लेंथ हमेशा हमारी बड़ी होती है तो हम ये वाला कंसिडर करेंगे, ये कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे लेंथ हमारी छोटी आ रही है, तो इसलिए हम ये कंसिडर नहीं करेंगे। हमारी लेंथ आ जाएगी फिर हमारी सिक्सटीन सेंटीमीटर और ब्रेथ आ जाएगी हमारी twelve centimetre is the answer.